तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung galaxy का बहुत ही कमाल का फीचर। दोस्तों सब लोगों के मन में ये रहता है कि जो फोटोज़ होती हैं, जो अपनी गैलरी की पिक है, वो कैसे आप अपन Samsung keyboard में लगाएं। पर लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने बताया है, बट वो होता नहीं है। मैं आज आपको एक ऑफिशियली तरीका बताने वाला हूं जिसको आप यूज़ करके डेफिनेटली अपनी जो फोटो है, इमेज है, उसको बैकग्राउंड में सेट कर पाएंगे, वो भी आपके Samsung keyboard में, और साथ में उसके और भी अपने हिसाब से मॉडिफाई कर पाएंगे, लाइक कलर्स या कलर्स, कौन कौन से कलर्स कैसे कैसे हैं, तो वहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं, या बोल सकते हैं एक अलग से थीम डिज़ाइन कर सकते हैं, जैसा आप कीबोर्ड चाहते हैं वो आप कीबोर्ड उसको यूज़ कर सकें दोस्तों। मतलब कि आप Samsung keyboard के लिए एक अलग से थीम बना सकते हैं, चाहे तो आप उसमें फ़ोटोज़ डाल सकते हैं या अपने हिसाब से कोई कलर भी आप पिक करके डाल सकते हैं, और अपने हिसाब का कलर यूज़ करके आप Samsung keyboard को बहुत ही अच्छे तरह से यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। जैसा कि आपने देखा होगा, मैंने थंबनेल पे आपको लगा के बताया हुआ है दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको आप बताने वाला हूं कैसे आप अपने कीबोर्ड की थीम को क्रिएट कर पाएंगे और उसमें अपनी इमेजेस और अपने हिसाब से कलर को एडजस्ट कर पाएंगे अपनी कीबोर्ड की थीम में, वो भी Samsung के ऑफिशियली ऐप में या Samsung के ऑफिशियली कीबोर्ड वाली ऐप में। आपको कोई भी ऐप को डाउनलोड नहीं करना है, तो अब बस आपको उसके लिए एक सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है जो कि Samsung की ऐप है जिसका नाम है थीम पार्क। आपको इसको गूगल प्ले स्टोर से या फिर गैलेक्सी स्टोर से आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। मैं इसको कर लेता हूँ लाइट मोड पे, ये डार्क में है, मैं इसको कर लेता हूँ लाइट में ताकि आपको ईजिली वहाँ से विजिबल हो जाए और आप उसको देख के एडजस्ट कर पाएँ। तो अब ये हो गया लाइट पे। आपको यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट आप यहाँ पर ऐसा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जाना है सेकंड नंबर पे, कीबोर्ड वाले पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप कीबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो ऊपर आपके ब्लैंक आएगा, अगर आपने नहीं बनाया होगा तो मैंने बना के रखा है तो वो दिखा रहा है। आपको सिंपली करना है क्रिएट न्यू पे। क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन आ जाएगा और आप यहाँ देखेंगे ऊपर जितने जितने राउंड दिख रहे हैं ना, आप वो सब चीज़ों को एडजस्ट कर सकते हैं, अपने हिसाब से कलर एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको इमेज डालना है तो इमेज के लिए आपको अलग से ये देख रहे हैं, आपको ये ऑप्शन दिया गया है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी फ़ोटोज़ को सिलेक्ट करना है जो आपको अपने बैकग्राउंड पे लगाना है। तो लाइक मुझे ये वाली फ़ोटो लगाना है, मैंने उस पर क्लिक कर दिया। आपको उस फोटो को सिलेक्ट कर लेना है और आप वो देखेंगे बैकग्राउंड पे आपके सेट हो गई है, आपको दिख रहा होगा। अगर आपको चेंज करना हो तो वापस यहाँ क्रॉस करेंगे, फिर वहाँ पर यहाँ पर ओपन करेंगे, फिर वापस आप वहाँ पर लगा सकते हैं। तो ये फ़ोटो आप देखेंगे यहाँ पर एडजस्ट हो गई है, मस्त एडजस्ट हो गई है, सिंपल आपको दिख रहा होगा ये एडजस्ट हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर कलर्स को मॉडिफाई करना है। लाइक यहाँ पर सबसे पहले अगर आपको जो ऊपर आइकन्स आते हैं उनके कलर को चेंज करना है तो यहाँ पर क्लिक करना होगा। यहाँ क्लिक करने के बाद सेचुरेशन को ऑन करना होगा। लाइक यहाँ पर आपको ग्रीन कलर ही लेना है तो ग्रीन कलर पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे जो ऊपर की तरफ जो ऊपर जो टोल बार्स में कलर्स आते हैं वो ग्रीन कलर के हो गए, आपको दिख रहा होगा। उसके बाद अगर आपको ये जो वाइट कलर की बॉर्डर है इसको चेंज करना है तो उस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सेचुरेशन पर क्लिक करना है, वापस आपको जो सा कलर लेना है उस कलर पर आपको क्लिक कर लेना है।
तो जो सा भी कलर आ जाए, ये देख सकते हैं बाई कलर पिंक आ गया, बेकार लग रहा है, आपको यहाँ कलर करना है, वापस से एडजस्ट कर लीजिए। मुझे जो सा कलर अभी ये कलर आ गया, ये भी सही नहीं लग रहा है। तो आप यहाँ जितनी बार चाहें अपने हिसाब से कलर को एडजस्ट कर लीजिए, जो भी आपको कलर चाहिए एडजस्ट हो गया है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो जो जैसे ही आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद एक ऊपर से पॉपअप होता है, उसका कलर क्या करना है आपको उस पर क्लिक करना है। उसका कलर यहाँ से अगर आप कलर भी कर सकते हो और इमेज भी कर सकते हैं। तो आपको कलर करना हो तो कलर कर लीजिए, अगर आप इमेज करेंगे तो आप देखिए कैसा लगेगा, क्योंकि वो एक ही अल्फ़ाबेट पे इमेज आ जाएगी। कैसे, तो लाइक मैं यहाँ से मेरी इमेज ये लगा दी मैंने। दोस्तों ये देखिए जो मैंने इमेज लगाई है, आप देखेंगे जैसे ही आप कोई वर्ड को क्लिक करेंगे तो वहाँ पर दिखेगी, बैकग्राउंड में नहीं अच्छी लगती, उसको हटा दीजिएगा। वापस आपको यहाँ पर कलर करना है तो वापस यहाँ कलर पर क्लिक करेंगे, सेचुरेशन को ऑन करना है, वहाँ पर आपको कोई सा भी जो भी आपको कलर चाहिए उस पर क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वो आपको ऐसा कलर यहाँ पर दिखेगा। और यहाँ पर फिर आपको कलर चेंज करना है तो यहाँ बहुत सारे आपको कलर्स मिल जाएंगे और आपको सब जगह के जहाँ जहाँ के आपको कलर को चेंज करना है वो पूरी तरह से एडजस्ट कर लीजिएगा। एडजस्ट करने के बाद ये जो ग्रीन कलर के आइकन आ रहा है आपको यहाँ पर कभी चेंज करना है तो यहाँ क्लिक करिए, यहाँ पर भी आप उसको कलर को एडजस्ट कर लीजिएगा। देख रहे हैं आप ये अलग से जो कीज़ हैं जो डबल काम करती हैं, लाइक बैक वाले, इन सब के कलर चेंज हो गए हैं। अब आपको एक और कलर चेंज करना है यहाँ पर इनके बैकग्राउंड का, बैकग्राउंड पे चाहें तो आप यहाँ पर भी इमेज लगा सकते हैं या फिर वही कलर जो आप लगाना चाहते हैं तो इन कलर को आप एडजस्ट कर सकते हैं, वो हाईलाइट हो जाएंगे। आप देख रहे हैं ये क्रिएट हो गई है, बट ये मैंने जल्दी जल्दी में क्लिक करी है। आपको यहाँ पर जो स्पेस बार है उसका कलर चेंज करना हो तो यहाँ क्लिक करना होगा। यहाँ से आपको कोई सा भी जो भी कलर आपको चाहिए वो कलर पे क्लिक करना होगा, वो वहाँ पर आ जाएगा। आप देख रहे हैं पूरे कलर्स जो होते हैं ना वो चेंज हो गए हैं। उसके बाद ये स्पेस कलर का स्पेस बार में अगर आप वहाँ चाहते हैं कि और कुछ आए उसमें इमेज की जगह तो आप ये देख सकते हैं दोस्तों ये पूरी तरह से कलर चेंज हो चुके हैं। अगर आप नहीं चाहते ये कलर, आपको ये येलो वाला नहीं अच्छा लग रहा या बोल सकते हैं लाइट ग्रीन अच्छा नहीं लग रहा, आप इसको हटा दीजिए। और ये यहाँ पर ये भी बेकार है। तो ये बहुत सारे कलर ऐसे दिए हुए हैं, आपको अपने हिसाब से एक एक करके चेक करके उसको लगाना होगा। तो आप उसको नहीं लगाओ तो ज़्यादा बेस्ट लग रहा है। ये कलर आपका बन चुका है। ये आपका जो बना हुआ है ये लाइट थीम के लिए बना है। अगर आप अपने मोबाइल में डार्क थीम लगाएंगे तो उसके लिए आपको अलग से एडजस्ट करना होगा। यहाँ ऊपर जाएंगे, ये ऊपर से उस पर क्लिक करेंगे तो ये डार्क थीम के लिए आ गया। अगर आप अपने मोबाइल में डार्क थीम लगाते हैं तो आपको फिर इसको यहाँ से एडजस्ट करना होगा। यहाँ से अगर फ़ोटो लगाना हो तो फिर आपको इसी भी फ़ोटो लगा सकते हैं। लाइक मैं यही वाली फ़ोटो मैंने लगा देता हूँ, मेरी फ़ोटो ये मैंने फ़ोटो ये वाली लगा दी डार्क पे। और वापस आपको एक एक कलर को वहाँ पर एडजस्ट करना है जो जो आपने वहाँ पर लगाए थे। तो ये मैं फटाफट ऐसे ही एडजस्ट कर लेता हूँ जल्दी जल्दी में। तो ये आपको फटाफट से यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है। वही कि वही सेम प्रोसेस रहेगी, सेम कलर आपको यहाँ पर, या सेम कलर नहीं करना हो, आपको जैसे जैसे कलर करना हो डार्क में अलग आए तो आप यहाँ से उसको एडजस्ट कर लीजिए। फटाफट यहाँ से एडजस्ट हो जाएगा। तो ये फटाफट यहाँ से उसको एडजस्ट कर लीजिए।
तो मैंने यहाँ से बहुत बेकार एडजस्ट हुआ यार ये, तो इसको दोबारा से एडजस्ट करिए। अब ये यहाँ पर ठीक लग रहा है। तो अब मैं यहाँ जल्दी जल्दी से उसको क्रिएट कर लेता हूँ, आप उसको ईजीली बनाइएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है डाउनलोड वाले ऑप्शन पे, आपको दिख रहा होगा। जैसे यहाँ डाउनलोड पे क्लिक आएंगे, यहाँ पर आपसे अपना नाम डालने को बोलेगा। लाइक मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ SA TECH और इसको कर देता हूँ ओके। ओके जैसे ही करेंगे आप, ये यहाँ पर सेव होना चालू हो जाएगी। आपको दिख रहा होगा नीचे इंस्टॉलिंग होना चालू हो गई है और ये बैकग्राउंड में प्रोसेस चलती रहेगी। इसको मैक्सिमम दो से चार मिनट लगेंगे, हो गया है। जैसे ही हो जाएगा तो आपको दिख रहा होगा ये वहाँ पर आपको सिंग करके या बोल सकते हैं हिल डुल के बताएगा कि भैया मैं बन चुका हूँ, नया वाला थीम मेरा है। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे। लाइट के लिए आपको ऐसा दिखेगा, डार्क के लिए ऐसा दिखेगा। आपको सिंपली अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद थोड़ा सा वेट करना होगा, ये अप्लाई हो चुका है। अब मैं आपको इसका यूज़ करके बता देता हूँ। लाइक मैंने यही मैसेज में खोल लिया, इसको एडिट भी किया तो आप ये देखेंगे लाइट पे ऐसा दिख रहा है आपको, जैसा आपने वहाँ बनाया था सेम वहाँ पर आ गया है। अब मैं अपने मोबाइल की डार्क थीम कर लेता हूँ, तो बाय डिफ़ॉल्ट तो वो डार्क थीम में भी ऑटोमेटिक वहाँ पर चेंज हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं जो डार्क थीम के लिए बनाया था वो डार्क में हो गया है दोस्तों। बहुत ही प्यारा फीचर है दोस्तों, अपने हिसाब से थीम को कस्टमाइज़ करना, मतलब अपनी फ़ोटो भी लगाना Samsung keyboard में, तो बहुत ही अच्छा फीचर मुझे ये लगा आफ्टर 3.1 के अपडेट के बाद। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा दोस्तों। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। और आपको यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम का मैं स्क्रीनशॉट लगा के दिखा रहा हूँ, तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी ना भूलें। तो thank you दोस्तों।